हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है VLC media player कैसे अनइंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके केस में डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे जाकर यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रोग्राम के नीचे आपको दिख जाएगा अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा VLC media player, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा अनइंस्टॉल करने के लिए, तो आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। दोनों में से कहीं भी क्लिक करेंगे तो इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे यदि आप जो प्रेफरेंस होगा, कैसे मेमोरी होगा, उसको भी आप डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप टिक मार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आपको अनइंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। अनइंस्टॉल पे क्लिक करते ही अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये अनइंस्टॉल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.